Hello traders and welcome to the studio members. आज का ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी वीडियो होगा बिकॉज एक जो ट्रेड हमने इंडिगो के अंदर एग्जीक्यूट किया था नाइन्थ ऑफ जनवरी को, इस पूरे ट्रेड एग्जीक्यूशन के प्राइस एक्शंस जो भी रहे हैं, हमने इसके अंदर अपनी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट की थी। अब ये शॉर्ट पोजीशन के पीछे का रीज़न क्या था, लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग क्या थी and overall higher time frame पर इंडिगो को किस तरह से हमने रीड किया था, कोशिश करेंगे कि अच्छी तरह से हम इसको क्लियर कर पाएँ। कल जो क्लास हुई थी उसमें ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन का एक मेथड हमने बताया है जो कि रिजल्ट बेस्ड ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन का सिस्टम होता है और पूरे मंथ के लिए किसी भी स्टॉक के अंदर हम लोग अपना व्यू क्लियर करते हैं कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प ये वीडियो आपको कर सकता है। इसको सही से देखिएगा, कुछ अगर क्वेश्चन रहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उसका प्रॉपर रिप्लाई आपको मिलेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अब ये एग्जीक्यूशन था हमारा नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी का। नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी को हमने इसलिए ट्रेड किया था बिकॉज यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हुई है। एक तो नॉर्मल मदर कैंडल होती है जो कि ट्रेडिशनली आपको पढ़ाई जाती है कि एक बड़ी सी कैंडल बनी, उसके बाद में एक छोटी सी कैंडल फॉर्म हो गई विच इज़ मदर कैंडल। इसके ब्रेकआउट पर आप ट्रेड कर लो। ज़्यादातर बार क्या होता है कि इस तरह की मदर कैंडल्स ठीक है काम करती है लेकिन फिल ज़्यादा होती हैं। और दूसरी होती है ये वाली कैंडल जो कि मदर कैंडल फॉर्म कर रही है, बट वॉल्यूम्स फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर वॉल्यूम आई है उससे ज़्यादा वॉल्यूम हमारी सेकंड वाली कैंडल के अंदर आ गई। एक मिथ के अकॉर्डिंग अगर कम वॉल्यूम्स इतनी बड़ी कैंडल फॉर्म कर सकती हैं तो उससे ज़्यादा की वॉल्यूम ने उससे छोटी कैंडल को कैसे फॉर्म किया, मतलब कि इसके अंदर कुछ प्राइस एक्शंस हैं जो कि बचे हुए होने बाकी हैं। ये तो तय होता है कि मूव्स मिलेंगे। अब हमें ये देखना होता है कि ये मूव हमारे ब्रेक आउटसाइड के होंगे या फिर ब्रेक डाउन के होंगे। इसके बाद में थर्ड ब्रेकआउट होता है, वो होता है ब्रेक इनसाइड, कि प्राइस बाहर की तरफ जाता है बट जैसे इसने ब्रेकआउट दिखाया यहाँ से अपने हाई को प्रोटेक्ट करते हुए प्राइस री एंटर कर जाता है हमारी प्रीवियस डे की रेंज के अंदर। ये ब्रेकआउट थोड़े से मुश्किल होते हैं बिकॉज यहाँ पर मैनी टाइप ऑफ कंफर्मेशंस की डिमांड हम लोग करते हैं मार्केट से। इस पूरे प्रोसेस की, इस पूरे प्राइस एक्शन की जो नींव होती है, जो शुरुआत होती है, वो हम इन फॉर्मेशन से लेते हैं। अब हम जो आगे की तरफ एक एक चीज़ क्लियर करेंगे वो इन्हीं फॉर्मेशंस के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि पूरा ट्रेड अपना इसी सिस्टम पर था। ये तो हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग हो गई, अभी हमने कोई रीडिंग नहीं की, सिर्फ अपने लेवल्स निकाल दिए हैं। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे। एक ब्रेकआउट हुआ, वापस से प्राइस सपोर्ट पर आया, अगेन एक हाई लगा और प्राइस नीचे की तरफ आ गया। यहाँ पर देखिए जो हाइज हैं वो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, प्राइस वापस से री एंटर कर गया हमारी रेंज के अंदर और इसने लास्ट में सपोर्ट ब्रेक कर दिया विद वॉल्यूम। प्रॉपर कंफर्मेशंस थे कि हम लोग ट्रेड अपना एग्जीक्यूट कर सकते हैं बिकॉज एक आइडियल स्टॉप लॉस में मिल रहा था।
253 क्वांटिटी के साथ में हमारा ये ट्रेड चला है। कॉन्फिडेंस है कि प्राइस का जो हमारा प्रॉफिट चल रहा है 253 क्वांटिटी के साथ में 6000 से इंक्रीज़ होकर के यही प्रॉफिट हमारा करीब 11 या 12,000 तक जाना चाहिए, क्योंकि वॉल्यूम्स के अच्छे खासे ब्रेकआउट हमें दिख रहे हैं। हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग और जिस तरह के प्राइस एक्शन इसने क्रिएट किए हैं ना, बहुत कम चांसेस होता है कि ये टर्न हो जाए अपसाइड की तरफ, बिकॉज ऑलरेडी ये कोई फेक ब्रेकआउट दिखा करके वापस रेंज की तरफ आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, तो हायर चांसेस हैं। इस वक्त तो मार्केट क्लोज हो चुकी है, कल की भी पूरी मार्केट जो सैटरडे को अपनी चली थी वो सैटरडे की पूरी मार्केट है। बट फ्राइडे को क्या हुआ था, जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे थे, वापस से हम लोग आएंगे डेली टाइम फ्रेम पर और डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग को समझेंगे। देखिए जैसे मेरी मास्टर कैंडल यहाँ पर कौन सी थी, सबसे करीब की कैंडल थी वो सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल। यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हुई। अगर इसे अपसाइड की तरफ जाना तो फिर ये चला जाए, जो सिंपली अपना नियम होता है कि ब्रेकआउट अगर करना है तो फिर वो हो जाए, लेकिन लोअर टाइम फ्रेम पर एक्चुअली ये कर क्या रहा है, अप साइड की तरफ अगर किसी स्टॉक को जाना है तो फिर वो सपोर्ट ब्रेक नहीं करेगा। अगर उसने सपोर्ट ब्रेक कर दिया तो ये सबसे पहले नेगेटिव सिम्टम्स उन लोगों के लिए होते हैं जो कि बाई करना चाहते हैं। अब अगर जिन्हें बाई कर रहा है, करना है तो प्राइस ने यहाँ पर स्विंग लो ब्रेक कर दिया है तो थोड़ा सा उन्हें सचेत हो जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत मेजर पॉइंट ऑफ एक्शंस होते हैं। इस जगह पर सपोर्ट्स ब्रेक नहीं होने चाहिए। हाँ, रेंज के अंदर या रेंज के अपर में जा करके other than point of action अगर हमारे सपोर्ट या रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे हैं, कोई बात नहीं, हम उसको टॉलरेट कर देंगे, उतना, उतना हो जाएगा, कोई बात नहीं। लेकिन हमारे base of point of action पर प्राइस सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहे हैं तो उसके बहुत मायने होते हैं। और अगर यही काम हमारा हाई वॉल्यूम के साथ में हो रहा है तो ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। इस चीज़ को समझना, कोई भी इंडिकेटर हो, किसी भी तरह के स्क्रिप्ट में आप ऑप्शन ऑप्शन लगा करके अगर काम करो ना, तो आपको indicators maximum of the time, ज़्यादातर समय वो फेल होता हुआ दिखाई पड़ेगा। अब इस तरह के एनालिसिस आप किसी भी तरह का इंडिकेटर लगा करके करो, आप नहीं पकड़ पाओगे, उसे कैच नहीं कर पाओगे। बॉलिंजर बैंड वगैरह हो गया तो ये तो आपको बहुत ज़्यादा ही ट्रैप करेगा। ज़्यादातर तो लोग इसी में ट्रैप होते हैं, बॉलिंजर बैंड हो गया, आर एस आई हो गया, फिबोनाची भी यूज़ करते, लेकिन उसका भी एक प्रॉपर एक, एक प्रॉपर सिस्टम होता है फिबोनाची को यूज़ करने का। यूँ ही नहीं कि एक रिट्रेसमेंट हुआ, हम लोगों ने एग्जीक्यूशन कर दिया। हाँ, मार्केट चल जाने के बाद में तो बहुत अच्छा होगा। अब जैसे इंडिगो को जब हम ट्रेड कर रहे हैं, जब हम ट्रेड कर रहे थे फ्राइडे को, तो इसके अंदर देखिए प्रॉपर मूव हमें यहाँ से दिख रहे थे। एक सपोर्ट टूटा वॉल्यूम के साथ और प्राइस सीधा मेरा नीचे की दिशा में यहाँ पर आया। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, डेली टाइम फ्रेम पर अपना एक बहुत बेसिक सा स्ट्रक्चर देखा था और लोअर टाइम फ्रेम पर हमने ये चीज़ देखी कि प्राइस बिल्कुल हमारे level of point of action पर जाकर के सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा माइन्यूट प्राइस एनालिसिस पर कि जैसे ही मार्केट ओपन हुई 9:15 की कैंडल बनी। अब इस 9:15 की कैंडल ने हमारी रेंज के ऊपर में जाकर के देखिए क्लोजिंग की हाई लगा और यहीं से एक रिजेक्शन।
ये रिजेक्शन क्यों है? अगर प्राइस को वाकई में अप साइड की तरफ जाना है तो फिर ये रिजेक्शन क्यों? कोई बात नहीं, हो सकता है चलिए रिजेक्शन आ जाए, यहाँ से मार्केट हम लोगों को ट्रैप करो फिर से अप साइड की तरफ चली जाए, अगर इसको जाना तो फिर चला जाए। ये पिन बार इसने क्रिएट की मेरी दिशा में, लेकिन जा तो ये अप साइड की तरफ रहा था, बट मेरे इसी पॉइंट पर आ जाने के बाद में देखिए इसने सपोर्ट लिया इस ब्लैक वाली कैंडल के थ्रू और एक अप साइड की तरफ मूव दिखाया। ये सबसे लास्ट चांस था, अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना होता तो ये निकल जाता। आप खुद इस चीज़ को समझिए, एक कॉमन सेंस लगाइए। प्राइस ने अप मूव दिखाया, सपोर्ट पर आ गया, फिर देखिए एक हाई लगा, अगेन मेरे रेंज के नीचे इसने क्लोजिंग कर दी, फिर से हाई लगा, फिर से ये लो आपका ब्रेक हो गया। क्या हो रहा है? एक लो लगा, एक हाई लगा, high protected, high protected, high. अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो हाई तो ब्रेक हो रहे होते हैं ना, ये हाई प्रोटेक्ट क्यों हो रहा है? सबसे पहला हाई प्रोटेक्ट हुआ, ये वाला हाई प्रोटेक्ट हुआ, यहाँ पर देखिए सपोर्ट, दिन का सबसे पहला सपोर्ट मार्केट ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया, दो हाई क्रिएट करने के बाद विद वॉल्यूम। यही तो एंट्री के कंफर्मेशंस थे अपने। हमने जस्ट स्विंग पर अपना स्टॉप लॉस लगाने के बाद में ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, तो ये तो लोअर टाइम फ्रेम के थे। अब ये नहीं है कि simply naked up lower time frame पर अपनी एनालिसिस करो तो ट्रेड एग्जीक्यूट करो, इसके पहले डेली टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शंस बड़े स्ट्रांग होने चाहिए। अब जैसे डेली टाइम फ्रेम पर आ जाओ और जिस तरह के एनालिसिस हम कर रहे हैं ना, आप ऑप्शन वगैरह करने जाओ आपको इस तरह का सुकून नहीं मिलेगा। आप बस हड़बड़ी में एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट मार दो, वो होना आखिरी में लॉस ही है। क्योंकि सबसे पहली चीज़ जो हमें चाहिए, हमें चाहिए कि हम सबसे पहले प्राइस एक्शंस के थ्रू प्रॉफिट में आ जाएं, और उसके लिए हम मदद लेते हैं इक्विटी मार्केट की। तो moral of the story, equity market में सबसे पहले प्रॉफिटेबल होना पड़ेगा अगर ऑप्शन की तरफ आप रुख कर रहे हो। अदरवाइज ये मान करके आओ कि आप यहाँ सिर्फ बर्बाद होने आ रहे हो। और ये फालतू का जो हम लोग नाम देते हैं ना कि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, एक लॉट के साथ काम करें, आप एक एक लॉट के साथ में भी इतना लॉस कर देते हो, आखिरी में आपको लगता है कि मैं, मैंने क्या किया। यहाँ ढाई हज़ार तीन हज़ार रुपये में हम आपसे पूरे महीने ट्रेड करवा देंगे और हो सकता है उतना भी पैसा ख़त्म ना हो आपसे, आप लॉस ही नहीं कर पाओगे। सिस्टम वही होगा, डेली हम बोल देंगे कि इतने ही ट्रेड एग्जीक्यूट करो, पर ट्रेड रिस्क आपका फिक्स रहेगा, सिस्टम फिक्स रहेंगे, stop losses counted stop losses बिल्कुल, और टारगेट। एक बार अगर हमने एंट्री ले ली तो फिर या तो स्टॉप लॉस या टारगेट हम बीच में निकलेंगे ही नहीं। इतनी लिबर्टी देनी पड़ेगी मार्केट को। अब यही चीज़ आप अगर ऑप्शन में करोगे तो थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ 500 600, एक लॉट में 500 600 रुपये का जब प्रॉफिट होता है तो लगता है बहुत प्रॉफिट हो गया, निकल जाते हैं। 700 800 का हो गया, बहुत हो गया, इतना तो हमारी उम्मीद भी नहीं थी। लेकिन जब लॉस हो रहा है तो वही एक एक लॉट में आप पंद्रह पंद्रह सौ दो दो हज़ार रुपये का लॉस लेकर के निकलते होगे। कुछ ध्यान से देखो, समझो, इस तरह की रीडिंग करने की कोशिश करो। आप देखोगे ना कोई इंडिकेटर नहीं लग रहा, पूरा चार्ट हमारा क्लीन है, सिर्फ वॉल्यूम प्राइस और दो चार लाइन हम पुट करेंगे, उसी से सारी रीडिंग हो जाएगी। ज़रूरत ही महसूस नहीं होगी हम लोगों को कि हम कोई इंडिकेटर लगाएं। अब देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स को हम हाइड कर देते हैं। सिंपली देखिए कि एक ये मेरी ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई, इसके ऊपर ये बनी एक ब्लैक कैंडल।
अब इस ग्रीन कैंडल के ऊपर कोई भी कैंडल हमारी क्लोज नहीं कर रही है, सिर्फ आप इसको देखना है, इस वाली कैंडल को क्लोजिंग नहीं कर रही है। वॉल्यूम्स ऑन करके देखो तो देखो कितनी बार यहाँ पर वॉल्यूम्स आई हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स आई हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स आई हैं, मतलब कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो हो रहे हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स आए हैं, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो हो रहे हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स आई है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो हो रहे हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स आई है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो हो रहे हैं। तो फिर ये प्राइस क्यों हमारा एक रेंज, एक जोन के अंदर क्यों फंसा पड़ा है? कुछ ना कुछ तो यहाँ पर चल रहा है। ये गेम समझो आप, इसे पढ़ो, ये तो है प्राइस एक्शंस। प्राइस किस तरह के एक्शंस कर रहे हैं इसे समझो, रीड करो। इधर उधर से लाइन ड्रॉ कर देना और सब कुछ कर लेना, ये हो गया वो हो गया, कोई फालतू के एनालिसिस कर ली, रीडिंग कर ली, बस ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, आखिरी में क्या है एस एल हिट। अब इस कैंडल का आप जस्ट लो मार्क करो, एक सिर्फ इतनी वॉल्यूम और प्राइस के अकॉर्डिंग हमने क्या देखा कि हमारे पास प्रॉपर एक लेवल निकल आया, एक एरिया निकल आया। अब यहाँ पर जब हम देख रहे हैं कि प्राइस जब जब पर्टिकुलर टेंथ के, टेंथ ऑफ जनवरी के अंदर जब जब प्राइस जा रहा है, इसके अंदर मूव आ रहा है। अब इंटरनल स्ट्रक्चर सिस्टम होता है जिससे कि हम लोग स्ट्रक्चर के अंदर अगर कोई स्ट्रक्चर फॉर्म होता है तो उसको रीड करते हैं। तो एक तो मेरी मास्टर कैंडल ये बन गई जिसके अंदर ये पूरा स्ट्रक्चर चल रहा है। अब हम आ जाते हैं अपनी मास्टर कैंडल, मतलब कि ये वाली ही कैंडल है ना, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम यहाँ पर भी इंक्रीज हो गया, ये इंटरनल स्ट्रक्चर्स कहे जाते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम ब्रेकआउट हो गया और ये एक मदर कैंडल, प्राइस फिर भी रेंज के बाहर नहीं जा पा रहा है, मतलब कि यहाँ पर बाई साइड में कुछ तो लोचा हो रहा है, क्योंकि प्राइस जब जब आ रहा है यहाँ से डाउन साइड की तरफ ही गिर रहा है। इसका ये मतलब नहीं है कि इंडिगो गिरता ही जाएगा, लेकिन इंट्राडे रीडिंग या इंट्राडे एनालिसिस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेल साइड के मूव अच्छे कैप्चर हो जाएंगे हमको। अब हम ऐसे ही थोड़ी ना बाई कर देंगे, बाई करने के लिए ज़रूरी है कि प्राइस का हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस पर होना ज़रूरी है। यहाँ से जब ये रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो ही हम बाई करेंगे। अब अगर मार्केट रेजिस्टेंस ब्रेक कर ही नहीं रही है, अप साइड की तरफ जाने के बाद में ये सपोर्ट ब्रेक करे तो फिर तो शॉर्ट सेलिंग बनती है। तो ये तो ओवरऑल रीडिंग हो गई। प्राइस ने यहाँ पर देखिए क्लोजिंग की, अगले दिन हाई लगाया बट हाई से डाउन साइड की तरफ मार्केट गिर गई। यहाँ पर भी देखिए एक ओपनिंग की थी बट मार्केट सीधे नीचे की तरफ। अगेन देखिए फ्राइडे के सेशन में भी मार्केट अप साइड की तरफ गई और यहाँ से डाउन साइड का मूव। ये छोटे छोटे सिम्टम्स हैं जो कि डेली टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं। आई होप कि ये पूरी एनालिसिस आपको समझ में आई होगी। तो आइए लाइव मार्केट में इसका क्या रिजल्ट आता है इसको देख लेते हैं एंड इसके बाद में फिर हम लोग अपना सेकेंड पार्ट स्टार्ट करते हैं विच इज़ ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन।
ये जो टेक्निक हम बताएंगे, टेक्निक कहिए या एनालिसिस, वे ऑफ एनालिसिस, एक तरह से किसी भी एक स्टॉक को उठा करके उसका ट्रेंड हम लोग देखते हैं। ट्रेंड एनालिसिस क्या है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किस तरह से करेंगे। और ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में वो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। काफ़ी सारी चीज़ों का मतलब कि कई सारे मेथड्स होते हैं। इसको हम लोग टेक्निकली भी डिवाइड कर सकते हैं, स्टॉक सिलेक्शंस के मेथड को भी अलग-अलग तरह से डिवाइड करके अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं। ये जो मेथड हम बताएंगे ना ट्रेंड आइडेंटिफाई करने का, ये सबसे सिंपल है, सबसे सिंपल तरीका होता है। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन ज़रूरी क्यों है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन इंपॉर्टेंट क्यों होगा? स्टॉक सिलेक्ट हमने कर लिया, अब हमें ये देखना होगा कि अगर हमें इस पूरे हफ्ते या इस पूरे महीने किसी भी स्टॉक को देखना है तो उसे किस दिशा में देखना होगा, कैसे देख सकते हैं, बाई करना है या सेल करना है, ये पता कैसे चलेगा, बाई करें या सेल करें, कब तक करना है आपको, वन डे के लिए या फिर वन वीक के लिए या वन मंथ के लिए, कितने दिनों का हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कर रहे हैं, उसके लेवल्स अपने क्या होंगे, लेवल्स इन द सेंस के point of actions, point of action क्या होगा हमारा, वो एरिया कौन सा होगा जहाँ से हमें ट्रेड्स देखने हैं। सभी लोग बहुत गौर से बहुत ध्यान से सुनना। एक बात ये साफ तौर पर आप लोग ध्यान रखना, जब तक इधर हम ये प्रैक्टिस आपसे करवाएंगे, जब तक हम प्रैक्टिस करवाएंगे, पहले ही हमने बोल दिया आप लोगों को कि ऑप्शंस ऑप्शन ट्रेड ही मत करना, ऑप्शंस तो बहुत दूर की बात है, वो तो देखना भी मत। सबसे पहला अपना काम होगा प्रॉफिटेबल बनना है। फर्क नहीं पड़ता आपकी कैपिटल कितनी है, पाँच हज़ार है, दस हज़ार है, पंद्रह है, बीस है, फर्क नहीं पड़ता।
ज़रूरी ये होना चाहिए कि जो भी कैपिटल आप यूज़ कर रहे हो वो कैपिटल कम हो, कम कैपिटल हो, क्योंकि आप प्रॉफिटेबल हो या नॉन प्रॉफिटेबल हो। ये हमें कम कैपिटल में, अगर आप दस हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये भी इवन रखते हो अपने अकाउंट में, तो पाँच हज़ार रुपये से जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो उसी में पता चल जाता है टेक्निकली क्या आपने आपको मालूम है, टेक्निकली महारत कितनी है आपकी, क्या आप वाकई में किसी स्टॉक को या स्क्रिप्ट को एनालिसिस करने के स्तर पर एक बेहतर पोजीशन पर अपने आप को देख पा रहे हो या नहीं देख पा रहे हो। तो पाँच हज़ार रुपये से भी आप जब किसी स्टॉक को ट्रेड करोगे तो एनालिसिस बिल्कुल उसकी बिल्कुल वैसे ही करोगे जितना पचास हज़ार रुपये अकाउंट में रख करके काम करोगे। फ़र्क ये रहेगा कि पचास हज़ार रुपये अगर अकाउंट में है तो फिर आप उस हिसाब से रिस्क लोगे, उस हिसाब का आपको माइंडसेट बनेगा। पाँच हज़ार है एनालिसिस, अभी हमने कहा ना तो कि दोनों में सेम रहेगी, तो एनालिसिस इधर हम लोगों की सेम है, रिस्क कम हो जाएगा, जिससे कि प्रैक्टिस करने में बड़ा आनंद आता है। एक रिलैक्स मोड के साथ बैठ करके हम लोग काम करते हैं। फिर जो भी सिस्टम आपको देंगे प्रैक्टिस करने के लिए, उन सिस्टम्स के ऊपर फोकस के साथ काम करोगे तो बहुत इम्पैक्ट पड़ जाता है। और इसीलिए हम करें ऑप्शन, ऑप्शंस तो बहुत दूर की बात है, कभी करना, क्योंकि हमारे पास कई सारे चार्ट्स हैं, जो फॉर्मेशन हम दे रहे हैं वो फॉर्मेशन एक्चुअली काफ़ी स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशंस होती हैं। अब इस स्टॉक पर उन्होंने लगाया दो चार पाँच दस स्टॉक पर लगा करके देख रहे बड़ा अच्छा काम करे, चलो इसको ऑप्शंस में करते हैं, ज़्यादा नहीं सिर्फ एक लॉट के साथ काम करेंगे। तो ये मत करिए, ऑप्शन मत करिए ना। हम लोग इतना सारा काम कर रहे हैं इसीलिए कि हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें, लेकिन उससे पहले कई सारे इंपॉर्टेंट काम होते हैं, ज़रूरी काम होंगे कि लोग कम से कम हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग तो आपको सही हो जाए, लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग तो सही, एक बार स्किल पकड़ में आ जाए, रीडिंग होती कैसे है एक बार ये समझ में आ जाए तो फिर तो आप कुछ भी ट्रेड करो। लेकिन अभी अगर आप सोचो अर्निंग, लर्निंग और अर्निंग, लर्निंग अर्निंग नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती। ये ये कॉन्सेप्ट बहुत अजीब टाइप का है, मतलब हम इसको मिथ भी बोल सकते हैं एक तरह का। लर्निंग एंड अर्निंग कौन करता है असल में? ऐसे देखो तो फिर तो लर्निंग तो सारी उम्र करता है। आप एक वकील को देखो तो भी यही बोलता है कि हम प्रैक्टिशियर हैं। आप किसी डॉक्टर से बोलो तो यही बोलते हैं हम प्रैक्टिशियर हैं। एक्चुअली वो लर्निंग और अर्निंग कर रहा है। एक स्तर पर जाकर के जब हाँ थोड़ा स्टेब्लिश हम हो जाते हैं, सुटेबल हो जाते हैं, तो लर्निंग अर्निंग चलती है। अच्छा, अभी महीना भर हुआ है मार्केट में काम की, इसमें लर्निंग अर्निंग लोग करने लग जाते हैं कि थोड़ा बहुत हम कर लेंगे, बाद में फिर अपना ट्रेड लगा देंगे, प्रॉफिट भी चलता रहेगा, लॉस भी चलता है और हम पढ़ाई, पढ़ाई भी करते रहेंगे। अपना कॉमन सेंस लगाओ। हम इतनी बकवास सिर्फ इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि लास्ट वीक हमने कुछ फॉर्मेशंस बताई थी, दो दिन तीन दिन, दो दिन उसके ऊपर प्रैक्टिस करने के बाद में लोगों ने ऑप्शन ट्रेड किए थे, उससे हमारे पास चार्ट आते तो समझ में आता है। मत करिए ऑप्शन वगैरह। आपका अगर लॉस हो रहा है, अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है, अगर प्रॉफिट हो रहा तो उसी के खुशी में घूम रहे हैं, अरे वाह मुझे तो प्रॉफिट हो गया। आपका कहीं प्रैक्टिस में मन लगेगा? कहीं मन नहीं लगता। आप करके देख लेना, कोई मन मन नहीं लगता। अगर आपका लॉस हो जाएगा तो दिन भर उसी डिप्रेशन में बैठे रहोगे, तो बताओ हज़ार पंद्रह सौ रुपये का फालतू लॉस कर दे, इससे अच्छा तो ट्रेड ही नहीं करते, प्रैक्टिस ही करते सिर्फ। तो अभी मत काम करो क्योंकि उससे आपकी प्रैक्टिस बाधित होती है, उससे नुकसान होता है, तो इसलिए ट्रेड्स मत करो अभी। जो भी मेथड अभी हम बताएंगे ना, नेक्स्ट वीक मन लगा करके इसकी प्रैक्टिस करना। पॉइंट ऑफ एक्शन हम निकालेंगे, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करेंगे। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में ज़रूरी है कि हम लोग किस दिशा में एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, किस दिशा के लिए अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई कर रहे हैं, कितने समय के लिए कर रहे हैं।
टाइम पीरियड क्या है उसका। बेसिकली देखिए, अभी हमने आपसे बताया कि कई सारे मेथड होते हैं जिसमें ये सबसे बेसिक है। होता क्या है, हम लोग इसमें रिजल्ट्स देखते हैं, किसी कंपनी का कब रिजल्ट आया। अब tradingview में तो ये बहुत आसान है, वॉल्यूम्स पर ही आपको ई सिंबल दिख जाएगा, इस तरह का ई, वो रेड और ग्रीन टाइप का ई होता है, हमें उससे मतलब नहीं है, हमें ई सिंबल दिखेगा। अर्निंग रेवेन्यू, अर्निंग रेशियो ये होता है। कुल मिलाकर के उस ई का मतलब है कि इस कंपनी का रिजल्ट आया है। और बाकी आप बीएसई पर चले जाना, बीएसई पर आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। तो उतना कॉम्प्लिकेट क्यों ही करें, बीएसई अभी हम चलेंगे वेबसाइट पर, आपको दिखा देंगे किस, किस तरह से रिजल्ट्स देखते हैं हम लोग वेबसाइट्स पर। बाकी चार्ट पर जब आप आओगे तो वहाँ पर बहुत ईजिली दिख जाता है। तो आज हम लोग जो यूज़ करेंगे ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के लिए, उस रिजल्ट का यूज़ करते हैं। ओके, अब मान लीजिए किसी दिन, जैसे कि आज आपका कई सारा, कई सारे रिजल्ट्स आए हैं, आईसीआईसीआई का आया है, एचडीएफसी का आया है, काफ़ी सारी कंपनी के 10-15 कंपनियों के रिजल्ट्स आए हैं। तो उसमें आज भी मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई रिजल्ट आया, ये दिन है। अब हम लोग क्या करेंगे ना, आपको याद होगा एक फॉर्मेशन हमने आपको बताई थी हाई टू हाई और लो टू, ये एक मेथड बताया था। अभी इसको, इस वाले मेथड को हम फिर से बताएंगे, high to high low to low closing को किस तरह से हम लोग रीड करते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम लोग कैसे आगे की तरफ बढ़ेंगे। High to high low to low closing से शुरुआत होती है रिजल्ट वाले दिन से। इस दिन मानिए इसका आया है रिजल्ट, नीचे आपको ई लिखा हुआ दिख जाएगा, हम वॉल्यूम्स ओपन करोगे ई दिखेगा, अर्निंग रेवेन्यू। आज आईसीआईसीआई का अगर रिजल्ट आया, मान लीजिए तीन महीने पहले आई, तिमाही का रिजल्ट हो गई, हम लोग उस कैंडल का हाई और लो मार्क करेंगे। कभी भी रीडिंग्स जब शुरू करते हैं तो प्रीवियस किसी भी कैंडल का हाई और लो मार्क करके ही करेंगे, हमें उसके ओपन और क्लोज प्राइस से कोई लेना देना नहीं होगा, मेरे किसी काम का नहीं है ये। एक कैंडल में हो गई अपनी। अच्छा, यही अपनी मास्टर कैंडल बनती है, ये स्टार्टिंग पॉइंट होगा, स्टार्टिंग पॉइंट है। अब प्राइस अगर इसके ऊपर में निकला है, जाने दो, ऊपर में निकला है, फिर से हमें क्या चाहिए, एक क्लोजिंग निकलने। सबसे पहले हमें पड़ गया ना कि स्टार्टिंग कैंडल कौन सी है। अब या तो प्राइस इस वाली कैंडल के ऊपर में क्लोज हो, नहीं तो प्राइस फिर इस वाली कैंडल के नीचे में क्लोजिंग करे। दो कंडीशंस बनेंगी, प्राइस या तो हमारा ऊपर में क्लोज हो जाए और नहीं तो फिर नीचे में क्लोज हो जाए। यहाँ से गेम होता है। अगर प्राइस मान लीजिए ऊपर की तरफ क्लोज हो गया, अब क्या, ये जो फर्स्ट कैंडल हमारी क्लोज होगी अप साइड की तरफ, हमें चाहिए होगा कि कोई एक ऐसी कैंडल बने जो कि हमारी इस वाली कैंडल के ऊपर में क्लोजिंग कर दे। कॉन्सेंट्रेट होकर के देखिएगा इस चीज को। इस वाली कैंडल को हम तब तक मार्क नहीं करेंगे जब तक कि इसके बाद में कोई एक ऐसी कैंडल ना बन जाए जो कि हमारी प्रीवियस कैंडल के हाई पर क्लोज ना कर दे। हमें चाहिए प्रॉपर क्लोजिंग। विक जा रही है, विक से मतलब नहीं है, हमें प्रॉपर क्लोजिंग चाहिए। या तो ऊपर की कैंडल को मार्केट क्लोज कर दे और नहीं तो नीचे की कैंडल को मार्केट इस तरह से। एक और आएगा कंफ्यूजन, अगर ये रिजल्ट आपका पॉजिटिव में है या ये रिजल्ट आपका नेगेटिव में है, इससे क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें मतलब ही नहीं रिजल्ट नेगेटिव में है पॉजिटिव में। जितना अभी तक की पढ़ाई लिखाई से और प्रैक्टिस हमें समझ में आया है ना, आप रिजल्ट चाहे जितना भी नेगेटिव में देख लो कि आज अगर किसी कंपनी का रिजल्ट नेगेटिव में, नेगेटिव में आया है तो इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि वो स्टॉक नीचे गिर जाएगा। बहुत सारी चीज़ें मैनिपुलेटेड हैं, दुनिया बिजनेसमैन चला रहे हैं, ना पॉलिटिशियंस चला रहे हैं, ना हमारे आप जैसे लोग चला रहे हैं, ये दुनिया बिजनेसमैन चला रहा है। सबका अपना अपना अलग अलग थिंकिंग होती है, सबका अपना अलग अपना मत होता है। मेरे अकॉर्डिंग हो सकता है हम गलत भी हों, लेकिन अभी तक हमें जो समझ में आया कि ये दुनिया शायद बिजनेसमैन ही चला रहा है और कोई नहीं चला रहा, उसी के हाथ में सब कुछ है। यहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है कि देखो लॉस लॉस में है, अभी लॉस चल रहा है। बाद में क्या ऐसा जादू हो जाता है कि वो लॉस मेकिंग कंपनी अचानक से अगले दिन गैप अप हो जाती है। इसका जस्ट अपोजिट बड़ा अच्छा रिजल्ट आया है, बट रिजल्ट्स आने के बाद में कंपनी गैप डाउन हो जा रही है। इसका क्या मतलब? ये सारी चीज़ों के कहने के पीछे का मेरा सेंस इतना ही है कि कोई भी रिजल्ट अगर नेगेटिव या पॉजिटिव में आ रहा है तो उसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है पॉजिटिव में आ रहा है तो फिर वो नीचे नहीं गिरेगा, नेगेटिव में आ रहा है तो वो स्टॉक ऊपर नहीं जाएगा। इसलिए हमें मतलब है सिर्फ रिजल्ट से। रिजल्ट आया, अब हम देख रहे हैं कि प्राइस टेक्निकली यहाँ पर क्या कर रहा है, क्योंकि रिजल्ट्स आने के बाद में मूवमेंट तो होते हैं, ये बात तय है। एक ट्रेडर को मूवमेंट ही चाहिए, बट उसके एरियाज डिफाइंड होते हैं कि वो मूवमेंट एक्चुअली कैप्चर करना कहाँ पर चाहता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसका पॉइंट ऑफ एक्शन क्लियर हो कि वो करेगा कहाँ पर। वो कोई भी अगर ट्रेड एग्जीक्यूशन प्लान कर रहा है, कोई भी ट्रेड प्लान कर रहा है, तो वो एग्जीक्यूशंस होंगे कहाँ पर, तो उसके लिए हमने अपना एक एरिया निकाल लिया। हम इसके लिए मार्किंग करते हैं कि जैसे ही प्राइस हमारी प्रीवियस कैंडल, जो रिजल्ट वाली कैंडल है, इसके ऊपर में अगर क्लोज हो जाए एक कैंडल, अब हमें चाहिए नेक्स्ट कैंडल जो कि हमारी क्लोज हुई कैंडल के ऊपर में जाकर के क्लोज कर रही हो, इस तरह से। ये ध्यान से इस चीज को सुन लीजिएगा। इन दो ही कैंडल्स का पूरा का पूरा एक तरह से बोल सकते हैं कि सारे ट्रेंड को यही निर्धारित करेंगे। इसी के जस्ट अपोजिट अगर आपके रिजल्ट डिक्लेयर जिस भी दिन हुआ उसके नीचे एक कैंडल और दो कैंडल, दूसरी कैंडल जैसे ही क्लोज होगी, यहाँ से फिर हम लोग अपने लेवल्स को ड्रॉ करना शुरू कर देते हैं। फॉर वन वन मंथ के लिए ये दोनों कैंडल्स ये डिक्लेयर करती हैं कि अगले एक महीने के लिए आपको करना क्या है। अगर रिजल्ट डिक्लेयर हो जाने के बाद में कोई भी एक कैंडल जो कि आपके रिजल्ट वाली डे दिन के ऊपर में जाकर के क्लोज हो रही है और उसके बाद में एक और कैंडल क्लोज हो जाती है, तो हम लोग एक महीने के लिए उसके अंदर अपना बाई व्यू बनाएंगे। अगर कोई भी कैंडल डाउन साइड की तरफ क्लोज हो रही है, उसके नीचे कोई भी एक कैंडल क्लोज हो जा रही है, तो फिर हम नेक्स्ट वन मंथ के लिए उसके अंदर अपना शॉर्ट व्यू बनाते हैं। डाउन साइड की तरफ सेल व्यू और यहाँ पर क्लियर वन मंथ के लिए। सबसे पहली चीज, एक महीने तक हम सिर्फ बाई करेंगे उसके अंदर। कोई भी स्टॉक जो कि हाइज लगा देगा, मतलब हाई टू हाई, हाई के ऊपर हाई जैसे इसने लगाया, हम लोग सेलिंग नहीं करेंगे, इतनी बात याद रखिएगा। सेल हम कैंडल के नीचे ही करेंगे। प्राइस भले ही नीचे की तरफ आ रहा है, गिर जाने दो, आ रहा है उसको गिरने दो, गिरने दो, गिरने दो, हमारा व्यू बाई का ही रहेगा। अच्छा, टेक्निकली हमारे हमारा जो कंसर्न होगा वो कहाँ पर होगा, जो सबसे ज़्यादा हम ध्यान देंगे कि प्राइस इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर तक भी अगर आ रहा है तो हमारा व्यू बाई का रहेगा। बट गलती से भी अगर प्राइस हमारी इस वाली कैंडल के नीचे आकर के क्लोजिंग दे दे या इस वाली कैंडल के डाउन साइड की तरफ एक मूवमेंट दिखा दे, तब हम बाई साइड का व्यू अपना चेंज कर देते हैं। ऐसा होता कब है कि अगर in a one month price highs लगा देने के बाद में डाउन साइड की तरफ गिर रहा है उसको गिरने दो, डाउन साइड की तरफ गिर रहा है उसको गिरने दो। हमारी स्टार्टिंग कैंडल के लो के नीचे मार्केट को नहीं जाना चाहिए अगले एक महीने तक। जैसे प्राइस हमारा स्टार्टिंग कैंडल की रेंज के नीचे आकर के ट्रेड करने लग रहा है, हम ट्रेड नहीं करेंगे। फिर से हम वेट करते हैं क्योंकि प्राइस में बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि यहाँ से रिकवरी हो, डाउन फिर से यहाँ से रिकवरी हो, तो हमारा व्यू हमेशा बाई के लिए होगा अगर प्राइस हाई टू हाई लगा देगा। सिंपल सी चीज है। अब आगे बढ़ते हैं एक स्टेप और। चलिए, अब जैसे ये लगा हाई, हम प्रीवियस कैंडल को तभी मार्क करते हैं जबकि इस वाले कैंडल के ऊपर में कोई क्लोजिंग हो जाती है। फिर हम इस कैंडल को तभी मार्क करेंगे जब मेरी प्रीवियस कैंडल के ऊपर में क्लोजिंग, क्लोजिंग हो जाएगी। अभी देखिए हमने इस, इस, इस वाली कैंडल को मार्क नहीं किया। हम मार्क तब करेंगे जब एक कैंडल ऐसी बनेगी जो कि मेरी इस वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग कर देगी। अब हम इस कैंडल को मार्क कर देंगे क्योंकि यहाँ पर क्लोजिंग हो गई है। ये वाली जो कैंडल है बहुत अच्छा रेजिस्टेंस फॉर्म करती है, इस वजह से ही हम कैंडल्स के हाई को लेकर के चलते हैं। मे भी हो सकता है कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरे और यहाँ से एक विक निकाल दे, विक क्रिएट कर ले। अब क्या करेंगे, फिर से हो सकता है प्राइस ऊपर की तरफ जाए और सॉरी अप साइड की तरफ जाए और वापस से नीचे की तरफ गिर जाए, तो इसने जहां तक मूव दिखाया होगा वहां पर सिंपली इसने एक, एक विक दिखा देगा, विक बन जाएगी, है ना। अब अगर विक बन रही तो क्या हम मार्किंग करेंगे? हम मार्किंग नहीं करेंगे। फिर से प्राइस ने देखिए ये वाली कैंडल मेरी इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर क्लोजिंग मार्केट ने करना चाहिए, बट फॉर सम रीजन यहाँ पर क्लोजिंग नहीं हुई, किसी भी कारण से यहाँ पर क्लोजिंग नहीं हो पा रही। अब प्राइस ऊपर की तरफ गया, एक कैंडल ऐसी बनी जिसने क्लोजिंग कर दी, ओके। अब जैसे ही क्लोजिंग, जब क्लोजिंग कर देगा तब हम इस वाली कैंडल के हाई को मार्क कर लेंगे। इस तरह से हम हाइज मार्क करते चले जाएंगे। डाउन ट्रेंड हम इस पे मार्क नहीं करेंगे। प्राइस हमारा डाउन तभी हम इसके अंदर, अ, मानते हैं अपना, जबकि इंपॉर्टेंट स्टार्टिंग वाली कैंडल की रेंज के बिल्कुल नीचे की तरफ प्राइस आ जाए ऐसे, और जो भी कैंडल हमारी इस वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर देगी ऐसे एक क्लोजिंग कर देगी, तब उसका ट्रेंड चेंज होता है। बट एक महीने के लिए ज्यादातर बार देखिए, हर बार ऐसा नहीं होगा कि अगर इसने हाई टू हाई लगा दिया तो एक महीने तक वो सिर्फ बाई में ही है। हो सकता है हाई टू हाई लगा दो, बाद में स्टॉक सीधे नीचे की तरफ गिर जाए, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ये वाले मोमेंटम देखने को मिलेंगे। बट हो सकता है कभी कभी प्राइस आपका नीचे की दिशा में भी चला जाए, तो उस कंडीशन में फिर हम लोग अप साइड के मूवमेंट को छोड़ देते हैं। अगर वो स्टॉक अप साइड का मूव दिखाने के बाद में नीचे की तरफ गिर रहा है, तब हम इसके अंदर अपना एक शॉर्ट व्यू बनाएंगे वन मंथ के लिए, ठीक है ना। ये टेक्निकल ये सारी चीज़ों अभी चार्ट के ऊपर चलेंगे, उसको समझेंगे तो और अच्छी तरह समझ में आएगा। इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं। चलिए, अब यहीं पर एक लो टू लो मार्क कर लेते हैं, ये लीजिए, ये हो गया। अब इसके नीचे हमें एक प्रॉपर क्लोजिंग चाहिए और इस वाली कैंडल के नीचे भी हमें एक प्रॉपर क्लोजिंग चाहिए। वेट करें, कभी आपको एक बार में क्लोजिंग नहीं मिलेगी, थोड़ा सा प्राइस आपका सस्टेन होकर के तब डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग दिखाएगा ऐसे। अब मेरे जो पॉइंट ऑफ एक्शन हैं वो यही रहते हैं सेम। बाई कब करना है, जैसे प्राइस आपका डाउन इस जगह पर आएगा हमें बाई का व्यू अपना बनाना है, प्राइस इस वाली जगह पर आएगा हमें अपना बाई का व्यू बनाना है। ये वाला जो एरिया है ना ऊपर का, ये जो लाइन आप ड्रॉ कर दोगे ये आपका बाई का व्यू से रहेगा। जैसे प्राइस इस वाली जगह पर आएगा हम लोग यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करते हैं, जैसे प्राइस इस जगह पर आएगा हम लोग यहाँ से अपनी शॉर्ट सेलिंग करेंगे और अगले एक महीने तक लगातार शॉर्ट सेलिंग करते रहेंगे। इतना हम लोग काम करेंगे। और एक चीज़ और है, अगर प्राइस ने ये वाला मूव कर दिया ना, हाई भी दिखा देने के बाद में वापस से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, तो हम लोग अपना व्यू चेंज करते हैं। चेंज करते हैं का मतलब कि प्राइस अगर ऊपर में नहीं निकल के सीधे नीचे की तरफ आ गया तो, तो व्यू चेंज हो जाएगा ना। बाई अप साइड में बाई और डाउन साइड की तरफ सेलिंग थी, लेकिन एक बार अगर हम लोग किसी भी स्टॉक के अंदर बाई का व्यू बना लेंगे तो अगले एक महीने तक बाई ही रहेगा। फिर हम लोग उस, उस एक मंथ में शॉर्ट सेलिंग नहीं करते उसके अंदर, भले ही प्राइस आपका नीचे की दिशा में आया और फिर यहाँ से डाउन साइड की तरफ ये वाला मूवमेंट आपका कंटिन्यू कर दे, मतलब लो टू लो लगा दे। आपकी मास्टर कैंडल, ये जो ये आपकी जो मास्टर कैंडल है ना, इसके नीचे आकर के उसी एक महीने में प्राइस नीचे की तरफ आए ऐसे और एक मूव दिखा दे। क्या हम शॉर्ट करेंगे? हम नहीं करेंगे शॉर्ट सेलिंग। प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, यहाँ से प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, क्लोजिंग नहीं हो पाई। अगेन देखिए प्राइस आपका फिर नीचे की तरफ, क्योंकि हाई, हाई टू हाई नहीं बना, वापस से प्राइस आपका नीचे की दिशा में आया। एक देखिए यहाँ पर ये कैंडल बन गई और फिर से देखिए ये कैंडल, अब हो गया शॉर्ट। एक महीने के लिए शॉर्ट सेलिंग यहाँ पर फिक्स। अब उस एक महीने में जैसे आप हमने लिखा एक महीने तक फिर हम लोग ना तो उसके अंदर बाई करेंगे, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे। समझ गए ना? सिंपल सी चीजें करनी है और व्यू चेंज मत कीजिएगा। प्राइस अगर अप में जा रहा है, एक कैंडल अगर उसने फॉर्म कर दी, अगर एक कैंडल बना दी तो व्यू हम थोड़ा तो अब वापस प्राइस अगर नीचे की तरफ आए ना तो फिर अपना व्यू चेंज कर लेते हैं, सेल कर देंगे। एक बार अगर प्राइस में हमारा पार्टीशंस दिख गए, हमारी फॉर्मेशंस दिख गए, तो फिर हम अपना व्यू चेंज नहीं करते, भले ही वो स्टॉक नीचे गिर जाए। चांसेस होते हैं कि प्राइस फिर आपके नीचे की तरफ चला जाए, जाए तो जाए, हम लोग फिर वहां पर कोई काम नहीं करेंगे। तो ये सिंपल सी चीज़ है। हम लोग जिस दिन भी रिजल्ट अनाउंस होगा उस डेट को मार्क करेंगे। अगले एक महीने तक, सिर्फ एक महीने तक हम उसी दिशा में देखेंगे उसको जहां पर उसने first time high to high लगा दिया होगा। हम लोग सिर्फ उसके अंदर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालेंगे, बाई पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालेंगे, बाई पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालेंगे, बाई लोज लगा दिए, लो टू लो लगा दिया ना, लो टू लो लो टू लो लगा देने के बाद में short selling, point of actions निकालेंगे, short selling, point of actions निकालेंगे, शॉर्ट सेलिंग। ये होता है ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। एक तो सबसे मतलब बच्चों वाली चीज़, बच्चों इन द सेंस की बहुत शुरुआती जगह पर आप लोगों ने देखा होगा कि क्या होता है कि प्राइस ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किसको बोल दिया जाता है ना कि प्राइस आपका डाउन ट्रेंड में है और ये अप ट्रेंड में है और ये साइड वे है, तो सबको आता है, इससे क्या हमें क्या मिल जाएगा, इस, इसका क्या मतलब होता है? प्राइस आपका अप ट्रेंड में तो क्या आप बाई कर लोगे, या डाउन ट्रेंड में तो क्या सेल कर लोगे, या साइडवे में है तो क्या करोगे? ये सब बच्चों वाली चीज़ें हैं, ये आगे चल करके आपको क्लियर होंगी। ये अप ट्रेंड और ये डाउन ट्रेंड का कोई मतलब नहीं होता। हमें फ्यूचर में क्या करना है, बन चुके चार्ट के ऊपर इधर उधर लाइन ड्रॉ कर दी कि ये आपका सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस है, ये बहुत अच्छी ट्रेंड लाइन है, ये ब्रेक हो जाती तो आप यहाँ पर एंट्री ले लेते, यहाँ पर ऐसे लगा देते, हमें आपको बहुत अच्छा आ रहा रेशियो मिल जाता, हमें एक ही दिन में बीस लाख का प्रॉफिट हो जाता है। एक तो ये होता है कि बने बनाए चार्ट के ऊपर आप रंग बिरंगी ड्राइंग बना रहे हो, दिखा रहे हो, जादू है, मजा भी आ रहा है, उसका फायदा क्या? अभी हम कुछ चार्ट के ऊपर आपको दिखाएंगे प्रैक्टिस करके, लेकिन लाइव मार्केट में इसकी प्रैक्टिस आप करोगे। पॉइंट ऑफ एक्शन निकालने भी हम आपको बता देंगे, जैसे ही हमने यहाँ पर बताया है वही हम चार्ट पर चल करके बताएंगे आपको। वैसे ही पॉइंट ऑफ एक्शन निकालोगे और लाइव मार्केट में इसकी प्रैक्टिस करोगे। कोई भी अगर प्रॉब्लम आएगी ना तो लाइव मार्केट में हमारे साथ डिस्कशन करोगे, चार्ट्स भेजोगे, कुछ अगर क्वेश्चन आंसर्स होंगे तो लाइव मार्केट में हमसे क्वेश्चन आंसर करोगे, हमें अपने चार्ट शेयर करोगे। कॉन्टिन्यूसली जो कनेक्टिविटी है वो बनाए रखना, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है कि इसमें थोड़ा सा भी मिसकंसेप्शंस नहीं होना चाहिए, ब-, ब-, बिल्कुल भी ये ब-, कह सकते हैं कि गलतियां नहीं होनी चाहिए। कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है मार्केट में। अगर हम मैथ, मैथ्स में बोल सकते हैं कि one plus one two, market में वन प्लस वन टू नहीं होता है, यहाँ पर वन प्लस वन थ्री भी होता है, यहाँ पर वन प्लस वन सेवन भी होता है, यहाँ पर वन प्लस वन कुछ नहीं भी होता है। तो जो इतनी प-, ब-, अनसर्टेनिटी, अ, ब-, अनसर्टेन मार्केट के अंदर हम जो किसी सेगमेंट में काम कर रहे हैं जहाँ पर कोई भी चीज़ निर्धारित नहीं है, टेक्निकल से हम बोल दें या डाटा बोल दें कि ऐसे ओ आई डाटा देख लो, डाटा, डाटा चेंज होते समय नहीं लगता है। आपने कितना ओ आई डाटा देखा होगा, पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर हमने बनवा रखा था। लास्ट में, लास्ट में सिर्फ इसी नतीजे पर हम पहुंचे, कुछ डाटा वाटा काम नहीं करता, कुछ काम नहीं करता, ये पलक झपकते ही चेंज हो जाता है। सिर्फ एक प्राइस एक्शन और volumes हैं जो आखिरी दम तक टिकते हैं, उसके ऊपर बिलीव कर सकते हो आप लोग। जितने इंडिकेटर्स हैं ना, आप देख लो, बॉलिंजर बैंड आपको बहुत अच्छा लगता है, बॉलिंजर बैंड लगा लो, आपको आर एस आई अच्छा लगता है, आर एस आई लगा लो। बैक टेस्ट में सब काम करेगा, लाइव मार्केट में देखो हवा निकल जाती है, अच्छे अच्छे स्टॉक्स की हवा निकल जाती है। बीस हजार साल पुराना बैक टेस्ट कर लो, लाइव मार्केट में काम करो, जमीन आसमान का फर्क होगा, लेकिन प्राइस एक्शन सेम रहेगा। जैसे प्राइस एक्शन में आप काम करोगे ना, जिस तरह से बोल, ये फॉर्मेशन है, इनकी प्रैक्टिस में बैक टेस्ट मत करना, लाइव मार्केट में इसकी प्रैक्टिस करना। और इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि लाइव मार्केट में कनेक्टिविटी बना रखना, क्वेश्चन आंसर इसके करते रहना। अब ये भी नहीं कि बात बात छोटे छोटे क्वेश्चन भी भेज रहे हो, कुछ चीज़ों की जहाँ पर आप फंस जाओगे, रुकोगे, समझ में नहीं आएगा, फटाक से भेजो हमें। इतनी सी चीज़ है। अभी हम लोग चार्ट के ऊपर चलेंगे और एक एक करके हम समझाएंगे, उसको समझने की कोशिश करना। अच्छा, सबसे पहले तो ये देख लीजिए रिजल्ट्स वगैरह देखेंगे कहाँ से। ये तो tradingview की फैसिलिटी, ये बहुत सिंपल, बहुत आसान है। ये देखिए ये रिजल्ट है, इसके बाद में ये रिजल्ट है, जहाँ पर भी आप ई देख रहे हो, ये देखिए ये रिजल्ट है, ये डिविडेंड, कोई भी स्टॉक उठा लो, ये ई का कॉलम याद रखना, ये रिजल्ट है। जब जब रिजल्ट निकलेगा आपको इस तरह से इंडिकेट करेंगे। ये ग्रीन में ये माना जाता है कि इस कंपनी का एक पॉजिटिव रिजल्ट है, ये वाला ये पॉजिटिव में माना जाता है। अब देखो ये पॉजिटिव रिजल्ट का नतीजा है, स्टॉक का गैप डाउन होना। काफ़ी सारे रीजंस होते हैं, मतलब वैसे अब ऑब्जेक्टिवली आप देख लो सिर्फ रिजल्ट और इस आइकन से ये होता है। फिलहाल ये सब अपने किसी काम के नहीं।
अगर रिजल्ट नेगेटिव भी होता तो हम लोग ना तो इसका पोस्टमार्टम करते, पॉजिटिव है तो भी हम इसका पोस्टमार्टम नहीं करेंगे। हमें मनी कंट्रोल पर आ जाना। मनी कंट्रोल पर यहाँ से आइए गूगल पे, गूगल से आपका बी एस सी रिजल्ट कैलेंडर सबसे पहला ही है ये B S C India result. ये नहीं, ये तो आने वाले रिजल्ट्स आपको दिखा रहे हैं, जैसे बीस जनवरी, बीस जनवरी को हम बोल रहे थे ना कई सारे रिजल्ट्स हैं, ये वो रिजल्ट्स हैं। आज इतनी कंपनियों को रिजल्ट्स निकले हैं क्वार्टरली, सारे मतलब जितनी भी कंपनीज हैं। अब इक्कीस को ब्रिथकॉम ग्रुप इसका रिजल्ट आएगा, बाईस को इतनी सारी कंपनियों के रिजल्ट आ रहे हैं। जनवरी में काफ़ी रिजल्ट्स आते हैं। एक्सिस बैंक के देखिए रिजल्ट आने वाले हैं, इतनी सारी कंपनीज हैं आने वाले सब जनवरी में अच्छे खासे रिजल्ट्स आएंगे ट्वेंटी सेवन जनवरी। फिलहाल अपने काम का क्या है, ये मनी कंट्रोल तो हमने देखा है कि आपको कितने रिजल्ट्स देखेंगे। अभी इसको आपको देखना है कि कब कौन से पहले, इससे पहले कौन सी कंपनी के रिजल्ट्स आए थे। डेट सिलेक्ट कर लो, डेट सिलेक्ट करके जिस भी मंथ का आपको देखना है यहाँ से सिलेक्ट करो और रिजल्ट्स देख लो। अब हम देख लेते हैं कि जैसे आज आईसीआईसीआई का आया तो आईसीआईसीआई ओपन करो आप, ये देख रहे हैं ये रिजल्ट आज इसका अनाउंस हो। पास्ट में इसका रिजल्ट कब आया था, तीन महीने पहले का ये रहा, एक तो ये है, आ, ये वाला। अब हम लोग आईसीआईसीआई बैंक से चलिए स्टार्ट करते हैं कि यहाँ पर हम इसका पूरा एरिया मार्क कर लेते हैं। क्या मार्क किया, हाई मार्क किया और हमने इसका लो मार्क कर लिया। ये रिजल्ट वाला दिन है। हुआ क्या है, हमने क्या बोला आपसे, high to high low to low closing से हम लोग अपने एरियाज मार्क करेंगे। प्राइस ने एक भी देखी क्लोजिंग ऊपर की तरफ की, कोई क्लोजिंग नहीं की यहाँ से, जबकि लोज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अभी वॉल्यूम्स हम इसके अंदर ऐड ही नहीं कर रहे हैं। आपके वॉल्यूम्स को जोड़ दोगे तो ठीक है, वॉल्यूम से बहुत बहुत सारा सपोर्ट मिलता है। अभी हम लोग के सिर्फ अपने एक उस पर है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन पर है, तो अभी सिर्फ उसी के ऊपर फोकस करते हैं। ये एरिया अपना निकल है, हमें क्लोजिंग चाहिए, लो टू लो क्लोजिंग। तो अब ये देखना है अपनी इस ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई की कैंडल के नीचे कौन सी कैंडल है जिसने क्लोजिंग की, तो हमें ये वाली कैंडल, ये वाली कैंडल दिख रही है, ये ग्रीन कैंडल है ना, भले ही कैंडल ग्रीन है बट इसने क्लोजिंग हमारी मास्टर कैंडल के नीचे दी है। हम इस कैंडल के लो को मार्क कर लेंगे और अब वेट करेंगे कि इस वाली कैंडल के लो के नीचे कोई ये कैंडल क्लोज कर दे। हमें दिखे कि नेक्स्ट डे ही क्लोजिंग हो गई, बस तय बात है हम लोग आईसीआईसीआई बैंक को सिर्फ शॉर्ट सेल ही करेंगे। जब जब स्टॉक आपका आपके लेवल पर आएगा, जब जब आपका आपके लेवल पर स्टॉक आएगा, हम तब तब शॉर्ट सेलिंग करेंगे। लेवल अप साइड की तरफ हमें चेंज करना ही नहीं है कम से कम एक साल तक। जैसे जैसे प्राइस हमारा हमारे लेवल पर आएगा हम लोग इसके अंदर शिफ्ट शॉर्ट सेलिंग करेंगे। हम कहीं आज लोअर टाइम फ्रेम पर कुछ नहीं दिखाएंगे, यहाँ पर एंट्री है या ये आर आर रेशियो, कुछ नहीं। सिंपली एक स्टॉक उठाना है, उसके रिजल्ट्स कब निकले हैं, अगले एक महीने तक उसका ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है और देखना है कि क्या हो रहा है। सिर्फ इतना काम करना आप, इसके अलावा और कोई काम मत करना। लास्ट वीक जो फॉर्मेशंस बताए थे उनकी फॉर्मेशंस की प्रैक्टिस लगातार करते रहना। आवरली टाइम फ्रेम की जो एक्सरसाइज हमने दी वो सबसे इंपॉर्टेंट है, उसकी प्रैक्टिस करते रहना।
उसके साथ ही साथ इन्फॉर्मेशन की भी। अब इससे क्या होगा ना कि लेवल्स, नए नए लेवल्स ड्रॉ करते रहना, सिर्फ दो ही लाइन्स ड्रॉ नहीं होंगी। अब जैसे ये वाली कैंडल है, हमने क्यों मार्क की, क्योंकि इसके नीचे क्लोजिंग हो गई थी। अब जिस कैंडल ने क्लोजिंग की उसके नीचे कोई क्लोजिंग हुई ही नहीं अभी तक, तो हमने उसको मार्क नहीं किया। ऐसे जैसे ही प्राइस आपका कैंडल से कैंडल के नीचे की तरफ क्लोजिंग करता चला जाएगा, हमारे लेवल्स शिफ्ट होते चले जाएंगे, चेंज होते जाएंगे। तो high to high low to low closing वाला वीडियो आप लोगों को हम, अ, शेयर कर देंगे। ज़्यादातर लोगों को तो high to high low to low closing वाला सेटअप मालूम ही है, जिन्हें नहीं पता है Whatsapp पर मैसेज कर देना, उसका जो वीडियो लास्ट क्लास में हुआ था अपना वो हम वीडियो शेयर कर देंगे। तो high to high low to low closing वाला वीडियो देख लेना, उससे मार्किंग थोड़ा सा समझ में आ जाएगी, लेकिन कॉन्सेप्ट पूरा यही रहेगा। और ले लो आप, इंडसइंड बैंक है, ये इस दिन का अपना वो रहा। हमें क्या चाहिए, क्लोजिंग, इस वाली कैंडल के ऊपर में क्लोजिंग चाहिए। चलो इसने क्लोजिंग कर दी। अब, अब हमें चाहिए इस वाली कैंडल के ऊपर भी कोई प्राइस क्लोज कर दे, कोई क्लोजिंग नहीं, ठीक है, प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए इसने क्लोजिंग कर दी और इसके तुरंत बाद यहाँ पर क्लोजिंग हो गई। समझ में आ रहा है? एटीन्थ ऑफ जुलाई को ट्यूसडे को एक कैंडल बनती, अ, बनती है जिसकी क्लोजिंग डाउन साइड की तरफ जो टूटती है मार्केट, वो सेकेंड ऑफ अगस्त को टूटती है, उसके बाद में थर्ड ऑफ अगस्त। पूरी अगस्त हम लोग सिर्फ शॉर्ट सेलिंग, कोई बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी ही नहीं है। यही अपने एरिया से, यही अपने लेवल्स और इन्हीं लेवल्स के पास से सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करना है। अच्छे अच्छे ट्रेड मिलेंगे। जब जब प्राइस आपको आपके लेवल पर दिखाई पड़ेगा ना, आप ट्रेड मारो। जहाँ पर फिलहाल अभी कोई ट्रेड मत करना। आप देखो कि अगर ये व्यू लेकर के आप चलोगे तो आपको कितना रिलैक्स, कुछ नहीं करना है। कुछ नहीं का मतलब कि बहुत सारी, ऐसा कहना बहुत गलत है कि कुछ नहीं करना है बिल्कुल रिलैक्स। एक्चुअली कुछ नहीं करना है रिलैक्स के पीछे बहुत सारा एक, एक बहुत स्ट्रगल है जो कि अभी हम लोग करें। अभी पिछले अगले एक हफ्ते तक हम आपसे जो प्रैक्टिस करवाएंगे, तो यूं ही नहीं कह सकते कि बहुत आराम से बस हो गया, ऐसा नहीं होता। मेहनत लगती है इसके पीछे। आप लोग आंखें दर्द होने लगती हैं कॉन्टिन्यूसली, जो चार्ट्स वगैरह देखता है सर दर्द होता है, बिना कोई ट्रेड लगाए, बिना किसी, अ, स्वार्थ के, स्वार्थ इन द सेंस के हमें ट्रेड भी नहीं करना और चार्ट भी देखना है। इस माइंडसेट के साथ बैठना बहुत बहुत पेशेंस का काम है। यूं ही नहीं नब्बे परसेंट रिटेलर यहाँ पर फेल हो रहा है। उन नब्बे परसेंट में कुछ तो ऐसा होगा ना, कुछ तो बेवकूफ़ी, हमारी लैंग्वेज में कहो तो वो तो बेवकूफ़ी है ना, उसको तो चाहिए शॉर्टकट। अगर हम आपसे बोलेंगे अगले एक हफ्ते तक हमें कम से कम बीस चार्ट शेयर करना, नहीं आएंगे हमारे पास बीस चार्ट। क्लास में अगर, अ, अ, पंद्रह बीस लोग हैं ना, तो हो सकता है हमें चार ही पांच चार्ट्स, चार्ट्स मिले। अभी हमने लास्ट, अ, कल ही शायद, अ, हम डिस्कशन कर रहे थे, उसमें उन्होंने कहा कि हम नाम नहीं लेंगे, उसमें उन्होंने कहा कि ब-, दिन में हमारी ड्यूटी रहती है, शाम को हम आते हैं, तो कुछ जो प्रैक्टिस है वो हम कैसे करेंगे। ठीक, अगर शाम को आ रहे हो तो यूएस स्टॉक एक्सचेंज के जितने भी स्टॉक्स हैं ना, सबकी लिस्ट बना करके हमें शेयर कर दो, सारी लिस्ट निकालो हमें शेयर कर दो, और एक्सेल फाइल बना करके शेयर करना है, एक्सेल फाइल में शेयर करना। उन्होंने कहा कि हम एक्सेल फाइल का तो वीडियो में मिला ही नहीं, अब उसका भी वीडियो शेयर करें हम, उन्हें एक्सेल फाइल में बनाना तो उसका भी हम वीडियो शेयर करेंगे। तो हमने उनसे कहा कि एक्सेल फाइल का कोई ऐसा वीडियो नहीं है, सिंपली आप जाओ वहाँ पर निकालो जो भी स्टॉक्स निकल निकल रहे सबकी लिस्ट बना लो। अगर वो लिस्ट आज तक अभी भी मेरे पास वो लिस्ट नहीं आई है, वो लिस्ट मेरे पास आती तो उनको हम सबसे बेहतर अच्छे स्टॉक्स निकाल करके दे देते हैं कि इसमें से टॉप फिफ्टी जो स्टॉक्स हैं, जैसे अमेजोन हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, अमेरिकन एयरलाइन हो गया, आपका एप्पल हो गया, बैंक ऑफ अमेरिका हो गया, ये कुछ अच्छे स्टॉक्स हैं। तो हम कहते हैं कि आप इन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लो। रात में सात बजे से लेकर के डेढ़ या दो बजे तक वो मार्केट ओपन रहती है, जिनका भी डे की शिफ्ट होती है वो रात में सेम फॉर्मेशन की उन स्टॉक्स इक्विटी पर प्रैक्टिस करो, वैसे ही काम करेगा। ये एक्सक्यूज के दिन में समय नहीं होता है और रात में हम कर नहीं सकते। मानते हैं हाँ चलो दिन के काम के बाद में काफ़ी सारी थकान होती है, लेकिन अगर काम करना तो फिर वो करना पड़ता है। दो घंटे तीन घंटे दो घंटे मार्केट तो आप देख ही सकते हो ना कम से कम। लेकिन मेरे पास वो लिस्ट आज तक नहीं आई। हम ये बात इसलिए आपसे बोल रहे हैं कि कोई भी काम अगर हम करने को देते हैं ना तो आदमी तुरंत उसका शॉर्टकट देखता है। हमने कहा कि हमें लिस्ट भेज दो तो वो लिस्ट अभी तक नहीं आई है। तो हो सकता है पंद्रह लोगों को हम कोई चीज़ बताएं, उसमें से चार ही पाँच लोग हैं जो पकड़े और दस लोग तो हवा हवाई बस निकल गए। तो जो भी चीज़ें अभी हमने बताई हो समझ में सबको आ जाएगी, लेकिन अब प्रैक्टिस कितने लोग करेंगे? एक एक स्टॉक उठाना। इंडसइंड बैंक है, अभी आप इन्फोसिस ले लो। लास्ट ये देखो यहाँ पर इनका रिजल्ट आया, हाई मार्क कर लो, लो मार्क कर, ये हो गया। अच्छा यहाँ पर देखो अप साइड की तरफ क्लोजिंग हुई, ये डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग हो गई। हम इसको इसलिए मार्क कर रहे हैं क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल के नीचे यहाँ पर क्लोजिंग हुई, हमने इसको मार्क कर लिया। अब पूरे महीने सिर्फ शॉर्ट सेलिंग देखना, ज़्यादा लेवल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। जो दो तीन लेवल निकलेंगे वेट करना, बस प्राइस हमारा हमारे लेवल पर है, मार दो शॉर्ट। फिर से जैसे प्राइस आपका आपके लेवल पर आ रहा है शॉर्ट करो। अपने एंट्री कंफर्मेशन ये सारी चीज़ें बताएंगे आपको, एंट्री कंफर्मेशन वगैरह कैसे क्या होंगे, है ना, स्टॉप लॉस क्या रहेगा और ये सारी चीज़ें। तो पूरे महीने सिर्फ आप अगले तीस दिन के लिए सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करना, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग। जब जब प्राइस आपको आपके लेवल पर दिखे आप शॉर्ट सेलिंग करना। इस तरह से हम लोग अभी कई सारे उनके उसके रिजल्ट्स आए हैं। जैसे यहाँ पर देखिए इनका एक रिजल्ट ये आया, इन्फोसिस में ये हाई हो गया, एक ये हाई हो गया। अभी के अकॉर्डिंग ये हाई बना, मार्क कर लिया और इस वाले लेवल को हमने मार्क कर लिया। जब जब प्राइस आपका आपके लेवल पर आए, ये तीन एरिया हम आपको निकाल करके दे रहे हैं। जब जब इन्फोसिस इन तीन लेवल्स पर आएगा आप लोग यहाँ से बाई करना, शॉर्ट सेलिंग करना मत, और इस पूरे महीने शॉर्ट सेलिंग मत करना। गिन करके जिस दिन रिजल्ट आए उसके अगले तीस दिन तक गिन करके आप लोग सिर्फ बाई करना। इन्फोसिस में सिर्फ buy buy buy, short selling करनी ही नहीं है। भले ही मौका दे प्राइस नीचे गिर जाए, स्टॉक नीचे चला जाए, लोअर सर्किट लगा दे लगा दे, हमसे मतलब नहीं, हम सिर्फ बाई करेंगे। अब एक क्वेश्चन ये उठ सकता है कि यहाँ पर हमने पंद्रह जनवरी की कैंडल को मार्क किया क्यों? कोई भी कैंडल हम तभी मार्क करते हैं जब उसके ऊपर क्लोजिंग हो जाती है। अगर क्लोजिंग नहीं तो फिर हम मार्क नहीं करेंगे। अच्छा, इसके पीछे की मार्क करने का जो रीज़न है वो ये है क्योंकि अब जैसे जैसे प्राइस आपका अप साइड की तरफ बढ़ रहा है तो मेरी मास्टर कैंडल कौन सी है? क्योंकि इस वाली कैंडल के ऊपर जो क्लोजिंग की है वो इस वाली कैंडल ने की है, यानी कि मास्टर कैंडल तो मेरी यही है।
रेजिस्टेंस प्राइस कुछ सबसे ज़्यादा जो मिलेगा वो यहाँ से मिलेगा, इस वाले एरिया से। टेक्निकली या रूल्स के अकॉर्डिंग तो हम इस वाली कैंडल को तभी मार्क करेंगे जब इसके ऊपर हमें एक प्रॉपर क्लोजिंग मिल जाएगी, हम इसको मार्क कर लेंगे। क्लोजिंग हो जाने के बाद में मार्क कर, अगर हम क्लोजिंग हो जाने के बाद में मार्क करते हैं तो हो सकता है फिर एक कोई एक आधा ट्रेड यहाँ से हमारा छूट जाए। अगर इतना रिस्क आप ले सकते हो तो फिर आप इस कैंडल को मार्क करके और इसको ट्रेड भी कर सकते हो, वरना for a safe side proper एक क्लोजिंग का वेट करो, जब क्लोजिंग हो जाए तब इस एरिया को आप मार्क कर लो, ट्रेड कर दो। लेकिन इन्फोसिस में ये याद रखना कि ये वाली जो पिन बार बनी है ना, ये बहुत अच्छा रेजिस्टेंस सोलह सौ चौंसठ, ये टूटा मार्केट डेढ़ दो परसेंट अपसाइड की तरफ जाएगी। चाहो तो वह कैच कर सकते हो, अदरवाइज क्लोजिंग कर देने के बाद में सेफ साइड के लिए क्लोज करने के बाद में एक प्रॉपर रिट्रेसमेंट जब आए मार्केट यहाँ से तब बाई करना। ये तरीका होता है, ये एनालिसिस होती है, ठीक है। इतना सिंपल सा काम है, इसको करना। अब कोई भी डाउट अगर इसको लेकर के आप लोगों का है तो हमसे क्लियर कर लो। विशाल माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
तो जो मैंने मास्टर कैंडल मार्क की
विशाल माइक अनम्यूट कीजिए। हाँ विशाल बोलिए।
सर जो हमने मास्टर कैंडल फर्स्ट मार्क की तो अगर मार्केट अपसाइड में गया और फिर उसके नीचे जाता है तो फिर हम डाउन साइड की तरफ नहीं देखेंगे सर।
नहीं नहीं नहीं।
सर जैसे प्रीवियस वाला जो चार्ट हम देख रहे थे ना उसमें यही था सर।
हम्म, कौन सा यही वाला था? नहीं, इससे पहले कौन सा चार्ट देख रहे थे?
सर इससे पहले इसमें भी है सर, आप इसमें भी मार्क कर लीजिए, देख लेंगे।
इससे पहले आईसीआईसीआई बैंक देख रहे थे।
हाँ आईसीआईसीआई बैंक जैसे कि सर ये नीचे गया।
हम्म।
नहीं ये तो फर्स्ट चार्ट है सर, सबसे पहले जो हम आईसीआईसी देख रहे थे, इसके बाद एक और चार्ट देख रहे थे इन फाउंडेशन बैंक।
इंडसइंड बैंक था।
यस सर।
हम्म।
सर जैसे कि ये नीचे गया, फिर हमारे जो फर्स्ट मास्टर कैंडल है सबसे फर्स्ट सर जिस दिन हमारा रिजल्ट आया है
हम्म, हाँ हाँ, अच्छा सॉरी, ये वाला, ये वाली कैंडल
वाला सर, फिर मार्केट रिजल्ट को अपर साइड में भी लेके गया ना सर, तो यहाँ से हम अपना व्यू चेंज करेंगे क्या?
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं चेंज करेंगे ना, एक महीने के लिए सेट है, बाई नहीं करना है, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग।
और सर आपने जो प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि हमारा जो मास्टर कैंडल जो अभी के सामने बना हुआ है, जैसे कि अभी बना है मास्टर कैंडल, अभी हमारा चेंज होगा ना सर, जैसे जैसे मार्केट,
यहाँ से हम ट्रेंड अपना चेंज कर देते हैं। उसमें याद होगा हमने कहा था कि अपना ट्रेंड हम चेंज करेंगे अपसाइड की तरफ।
हाँ
जैसे ही मास्टर कैंडल के ऊपर एक क्लोजिंग और उसके ऊपर कोई दूसरी कैंडल क्लोज कर देगी तो हम चेंज कर देते हैं।
तो वो फॉर्मूला कब यूज करना है सर?
वो यहाँ पर हम यूज नहीं करेंगे। इसके अलावा किसी भी नेकेड चार्ट को जब आप रीड करोगे तो वहां पर उस सिस्टम को यूज करना। यहाँ पर इन दो कैंडल्स ने क्लियर कर दिया कि हमें करना क्या है। यहाँ पर मार्किंग के मेथड्स वही high to high low to low closing वाले रहेंगे, लेकिन अपने चार्ट्स को, मार्किंग को हम अप साइड की तरफ रिवर्स नहीं करेंगे। एक बार जो मार्किंग हो जाएगी वो फिक्स हो जाएगी, पूरे महीने के लिए मार्किंग और अपने लेवल फिक्स हो जाएंगे।
सर और Falling Rose और डिक्रीजिंग पैटर्न में भी चेंज नहीं करेंगे?
नहीं, उसमें अच्छा उन पैटर्न्स की बात यहाँ पर क्यों?
नहीं सर, जैसे कि अगर मार्केट है तो वो तो फिर अ, वो पैटर्न भी बनाएगा इन फ्यूचर।
हाँ हाँ
तो अगर मान लीजिए हम अ, सोच रहे हैं कि अगर डिक्रीजिंग रोज बना रहा है और हमारा पूरा मंथ के लिए व्यू बाई साइड का है,
हाँ
नहीं, जैसे कि सेल साइड का हमारा व्यू है और डिक्रीजिंग रोज बना रहा है तो नेक्स्ट डे तो हमें बाई करना होता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो उस टाइम पे हम व्यू देखेंगे बाई करने का या नहीं देखेंगे?
नहीं देखेंगे ना। अगर हम इस सिस्टम से चलें तो हम बाई कभी नहीं देखेंगे। अगर हम इसके अकॉर्डिंग अपने लेवल्स वगैरह ड्रॉ करके रखें तो बिल्कुल नहीं देखेंगे।
ठीक है।
हमारा हमारा मास्टर जो पॉइंट ऑफ एक्शन है वो हम इन फॉर्मेशन से ही निकालेंगे, अपने इसी सिस्टम से निकालेंगे और इसी सिस्टम को आगे की तरफ कंटिन्यू करेंगे। दो मेथड्स को आपस में कभी भी मर्ज नहीं करेंगे। ठीक है, क्लास हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं आज की। विशाल।
हाँ सर मुझे भी सर ये समझ में नहीं आ रहा सर ये जिस दिन रिजल्ट आया है
हम्म हम्म हम्म।
उसके आ, अगले दिन ही सर इसने मार्केट ने तो अपसाइड क्लोजिंग कर दी है तो सर यहाँ से तो हम सर अपसाइड के लिए नहीं होना चाहिए sir.
ये विशाल, हमने क्या बोला, कोई भी एक कैंडल जो कि आपकी क्लोज करेगी रिजल्ट डिक्लेयर होने वाले दिन को, हमें उसके ऊपर क्लोजिंग और क्लोज की हुई कैंडल के ऊपर में एक और क्लोजिंग चाहिए।
Yes sir yes sir okay जी।
यहाँ पर नहीं हुई है बट यहाँ पर देखिए हो गई।
जी सर तो इसकी वजह से मैं अब डाउन साइड का भी यहाँ से देखना स्टार्ट करेंगे।
हाँ हाँ हाँ।
Okay sir thank you sir.
Okay Nilesh ji, ये सब सिस्टम्स नोट करते जाइएगा। हो सकता है क्लास काफ़ी दिन के बाद में या थोड़े दिन के बाद में आप भूल जाओ कि ये भी बताया गया था। बहुत बार होता है ऐसा। नीलेश जी।
हाँ सर यही पूछना था जो अभी विशाल जी ने पूछा ना ये जो अपने मास्टर कैंडल अपन ने रो ऐड किया है जब जब ये सेकंड कैंडल पे आएगा तब तक हमको बस सेल ही देखना है भले वो कितना भी ऊपर जाए।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म, हम्म। हाँ हाँ, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग।
बराबर ना?
हाँ।
हाँ ठीक है वही पूछना था।
ओके।